लवजीत अवस्थी इनका सवाल है कि भगवान होता है कि नहीं इन सवालों का मैं कई बार जबाब दे चुका हूँ बार बार वही सवाल पूछा जाता है मैंने जब अखिल भार की अंदर शिरद्धा निर्बुलन समीति के नाम पर इस संगडन की शुरुवात की इस काम की शुरुवात की तब मैंने तई किया कि मैं गाड़गे महाराज वारकरी संप्रदाए संदो का जो मार्ग है संद गयनेश्वर संद नामदेव से लेकर संद तुकाराम से लेकर तो गाड़गे महराज और तुकड़ोजी महराज उस मार्क से जाऊंगा और लोगों का प्रबोधन करूंगा इसलिए मैंने संगडन के स्तर पर तै किया कि लोगों का प्रबोधन करते वक्त मैं धर्म के खिलाप या भगवान के खिलाप बिलकुल नहीं बोलूँगा लेकिन गाड़गे महारास से लेकर सभी संतों ने लोगों की भगवान की कलपना सुधारने का बहुत ही महत्वपुर्ण काम किया है स्वामी विवेकानंजी ने भी वो काम किया है संद कबीर ने संद रोहिदास ने भी वो काम किया है स्वामी विवेक अनंजी को जब ये सवाल पुछा गया जो सवाल आपने मुझसे पुछा है तो उन्होंने जबाब में कहा था कि भगवान उन्हीं की मदद करता है जो अपने आपकी मदद करता है इसका मतलब ऐसा है कि भगवान आपका नुकसान भी नहीं करता और आपकी मदद भी नहीं करता आपको वह स्थक्षेब भी नहीं करता आपके जीवन में नहीं आपका नुकसान करता है यही बात गाड़ के महाराज ने अलग शब्दों में लोगों के सामने रखे अभी मैंने बार-बार गाड़के महाराज को सुनाया है यहां केवल एक छोटा सा उधारण लोगा वो पूछते थे लोगों को किर्टन में परंपरा जो थी उनकी किर्टन के लिए लोग हजारों एकठा होते थे वो सवाल पूछते थे काउन रहे तुम्हे देव मानता का नए लोगों को बोलते थे क्यों रहे तुम देव भगवान को मानते हो के नए लोग कहते हम भगवान को मानते है तुम्हारा भगवान कहां पर रहता है लोग कहते मंदीर में रहता है गाड़ के महाराज केते हैं मैं भी भगवान को मानता हूं लेकिन मेरा भगवान मेरे मन में रहता है दुसरों के मन में रहता है फिर वो आगे सवाल पुछते हैं तुम्हारे भगवान को दोती कोन पहनाता है लोग कहते हैं मंदिरों में जो हमारा भगवान है उसको दोती है वो हम पहनाते हैं फिर गाड़ के महाराज पुछते कि तुम्हारे मंदिर में जो भगवान है उसको दोती तुम क्यों पहनाते हूं भगवान को खुद की धोती नहीं पहनने आती लोग कहते नहीं खुद की धोती नहीं पहन सकते फिर गाड़ के महाराज सवाल उठाते जो भगवान खुद की धोती नहीं पहन सकता वो तुमें क्या पहनाएगा फिर सवाल खड़ा करते तुम भगवान को चड़ावा चड़ाते हो सामने प्रसाद रखते हो लोग बोले हाँ जी प्रसाद रखते है प्रसाद रखने के बाद में क्या करते हो कुछ नहीं हाथ में काठी लेकर बैठते हैं कि इसलिए कुट्टा आता है बिल्ली आती है खा जाएगी इसलिए हाथ में लठ लेकर बैठते हैं क्यों भगवान अपने प्रसाथ पर का कुट्टा बिल्ली को नहीं हाक सकता जी नहीं हा सकता फिर गाड के महराज कहते जो भगवान अपने ही प्रसाथ पर के कुल्ले कुट्टे को बिल्ली को नहीं हाक सकता वो तुमारे जिवन के संकट कैसे हाकेगा ऐसे कई सवाल वो पुछते थे और बात में कहते थे अरे भगवान इंसान के दिल में होता है मंदीर में नहीं होता है भगवान को दुसरे के दिल में देखो मन में देखो भगवान की सेवा करना याने मानवता की सेवा करना इंसान की सेवा करना अपने पास रोटी है दुसरा भूका है तो उसको रोटी दो पानी है दुसरा अगर प्यासा है तो उसको पानी दो अपने पास कपड़े हैं दुसरे के पास नहीं है तो उसको कपड़े दो अगर आप शिक्षित हो दुसरा अनाडी है तो उसको शिक्षा दो इसको भगवान मन ना कहते हैं भगवान की सेवा याने इनसान की सेवा भगवान दुसरों के मन में होता है मंदिरों में भगवान नहीं होता है ये गाड़गे महराज कह रहे हैं तुकडो जी माहराज कहा है, कबीर कहा है रोहिदास संत कहा है यह स्वामे बेविकानन कहा है अगर आपको एय वीडियो पसंद आया हो तो उसे जरूर लाइक करे लोगों में यह अवेरनिस फैलाने में हमारी मदद करे वीडियो को जरूर शेयर भी करे तो हमारे YouTube चैनल शाम मानो को विजिट करे ऐसे सारे वीडियो का आनन लेने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करे उसके लिए सबस्क्राइब बिटन दबाए नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइगन दबाए कर दो